गुमला जिले के कुरमर थाना क्षेत्र के किरागनी जंगल में आज दूसरे दिन भी नक्सलियों के द्वारा लगाए गए आईईडी बम ब्लास्ट हुआ, जिसमें ग्रामीण के चपेट में आ जाने से उसकी मौत हो गई। मृत ग्रामीण की पहचान रामदेव मुंडा, ग्राम बारडी थाना कुरमड़ के रूप में की गई है। आपको बता दें, एक दिन पूर्व भी उसी जंगल में माओवादियों के द्वारा लगाई गई आईईडी बम के चपेट में आने से कोबरा बटालियन का एक जवान गंभीर रूप से घायल हो गया था, जबकि एक श्वान द्रोना शहीद हो गया था। घटना को लेकर जिले के पुलिस अधीक्षक हृदय पी जनार्दन ने प्रेस विज्ञप्ति जारी कर बताया कि घोर नक्सल प्रभावित कुरमर थाना क्षेत्र में प्रतिबंधित उग्रवादी संगठन भाकपा के नक्सलियों के जमा होने, वहीं किसी हिंसक कार्रवाई किए जाने की योजना बनाने संबंधित आम सूचना पर संयुक्त बलों के द्वारा घने जंगलों में पहाड़ों से आच्छादित कुरुमड़ थाना क्षेत्र में विशेष अभियान चलाया जा रहा है। इस क्षेत्र में नक्सलियों के द्वारा आईईडी का जाल बिछाया गया। वहीं पूर्व में भी आईईडी की चपेट में आने से ग्रामीण और मवेशियों के जख्मी होने की घटनाएं सामने आई हैं। बता दें, पुलिस अधीक्षक ने बताया कि आम सूचना के आलोक में नक्सलियों के मंसूबे को नाकाम करने और प्रभावी कार्रवाई करने के लिए 13 जुलाई को प्रातः में संयुक्त बलों के द्वारा स्क्वाड बीडीडीएम टीम के साथ अभियान चलाया जा रहा था। अभियान के क्रम में CTGD number one three five one zero four zero nine six Vishwajeet Kumbhkar IED की चपेट में आ जाने से जख्मी हो गए थे। बता दें कि पुलिस अधीक्षक ने इसको लेकर बताया कि आज सुबह किरागनी जाल क्षेत्र में सुरक्षा बलों द्वारा तलाशी अभियान चलाया जा रहा था, जिसमें आसपास के लकड़ी चुनने वाले, मवेशी चुराने वाले ग्रामीण जिन्हें से इलाके की पूरी जानकारी भी मदद कर रहे थे। इस दौरान दुर्भाग्यवश ग्रामीण का पैर माओवादियों के द्वारा सुरक्षा बलों को नुकसान पहुंचाने के उद्देश्य से लगाए गए प्रेशर आईईडी पर पड़ गया। वहीं जख्मी ग्रामीण को डॉक्टर पर ले जाया गया, लेकिन डॉक्टर ने जांच उपरांत जख्मी को मृत घोषित कर दिया। बता दें, घटना के संबंध में प्राथमिक सूचना रिपोर्ट दर्ज कर विधिक सम्मत कार्रवाई सुनिश्चित की जा रही है।